नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल योगाचार्य हनुमान में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे लीवर के संबंधित ही एक पीलिया की बीमारी होती है जो बहुत भयंकर बीमारी होती है, जो ये अपने शरीर में ज़्यादा पीलिया की बीमारी होने से इसको एक पीलिया के संबंधित ही बीमारी है जिससे मौत भी हो सकती है जब आपका लीवर ख़राब हो जाए तो। तो दोस्तों, पीलिया को Jaundice भी बोला जाता है इंग्लिश में। ये हमारे शरीर में जब पित्त की मात्रा बढ़ जाती है, बिलीरुबिन की मात्रा रक्त में बढ़ जाती है तो पीलिया की प्रॉब्लम हो जाती है। तो दोस्तों, अब पीलिया की बीमारी में आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, कौन सी आयुर्वेदिक औषधि यूज करनी चाहिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। इस वीडियो में आपको पीलिया के बारे में कैसे ठीक किया जाए पीलिया को। पीलिया को ठीक करने के लिए सबसे पहले दोस्तों मैं बता देता हूँ कौन से जूस यूज करना चाहिए। जो एरंड के पत्तों का जूस है वो सुबह सुबह पीना चाहिए। कम से कम आपको एरंड के पत्तों का जूस सुबह मॉर्निंग टाइम में पीना चाहिए खाली पेट। ये आपके शरीर में पीलिया की बीमारी को तीन से पाँच दिन में ही रिजल्ट देना स्टार्ट कर देगी जो एरंड के पत्तों का जूस। अब बात करते हैं दोस्तों, जो पीलिया में किसी भी उम्र में हो सकता है, ये एलोपैथी में इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं है, आप कितना ही पैसा लगा दो, बस इसका एक ही है कि आप मॉडर्न मेडिकल में एल एफ टी टेस्ट करवा सकते हो, लीवर का टेस्ट करवा सकते हो, डायग्नोस से आपको पता चल जाए कि, कि आपको लीवर पीलिया की प्रॉब्लम है या नहीं है। तो दोस्तों अब मैं बात करता हूँ कि इसमें तीन से पाँच चम्मच अरंड के पत्तों को कूट कर रस निकाल कर सुबह खाली पेट पिए। जो अरंड के पत्तों का सिर्फ तीन से पाँच, ज़्यादा मात्रा में ना ले। जिनको पीलिया है वो एक अपने पौधा होता है आक मदार, जिसको राजस्थानी में आकड़ा भी बोला जाता है। मदार के जो कोपाल होते हैं ऊपर के, उनको आधा ग्राम पाउडर बना ले और पानी के साथ सुबह खाली पेट सेवन करें। ये भी भयंकर से भयंकर पीलिया की बीमारी को ठीक कर देता है। और तीसरा अब मैं बता देता हूँ, जो जड़ी बूटी नहीं, सीधा अपना मेडिसिन मिलती है आयुर्वेद की, सर्वकल्प क्वाथ, ये उबाल कर आ है, जिसमें पुनर्नवा, मकोई व भूमि आंवला, ये तीनों मिक्स होते हैं। ये सर्वकल्प क्वाथ बहुत फ़ायदेमंद है अपने शरीर के लिए। जो पीलिया की प्रॉब्लम हो जाती है उनको ये जड़ से ख़त्म कर देता है। सर्वकल्प क्वाथ जो दिव्य फार्मेसी का भी मिलता है और कोई भी कंपनी का ले सकते हो। तो मैं दोस्तों बता देता हूँ कि जैसे ये पीलिया की बीमारी होती है, इस पीलिया की बीमारी में आपको मौत से भी लड़ना पड़ सकता है, क्योंकि पीलिया अपने लीवर की प्रॉब्लम की वजह से होती है। तो आप अपने लीवर को ठीक रखें। ज़्यादातर अपने लीवर को ठीक रखने के लिए मेरे लास्ट दो तीन वीडियो को ज़रूर देख ले। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, उसमें योग के बारे में बताया हुआ है, क्योंकि ज़्यादा पीलिया में एक ही आसन फ़ायदा करता है, वो सिर्फ है अर्ध मत्स्येंद्र आसन, जो मैंने लास्ट वीडियो में बता रखा है।
तो दोस्तों अब बताता हूँ कि आपको ये इस पीलिया की बीमारी में आपको क्या खाना चाहिए। आहार आपका सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जब बोला जाता है आहार ही औषधि है, कोई भी आयुर्वेदाचार्य, तो आप दोस्तों तो मैं बता देता हूँ लीवर में क्या खाना चाहिए। सबसे पहले फल में बता देता हूँ, पपीता, अनार ज़रूर खाना चाहिए, मूली खानी चाहिए। मूली सिर्फ सुबह खाली पेट खानी चाहिए, ना कि रात में। रात में खाएगी तो वो आपको फ़ायदा नहीं करेगी। मूली सुबह खाली पेट खाए पीलिए में। और मुनक्का और अजी अंजीर रात में भिगोना है और सुबह इसका यूज करना है दोस्तों। अब बात करते हैं कि इसमें आप दिन में कम से कम भोजन करें, चार से पाँच बार थोड़ा थोड़ा खाएं, ज़्यादा गरिष्ठ भोजन ना करें। और अपने स्वास्थ्य के लिए खाना से पहले या खाने के बाद जो आपको औषधि बताई गई है वो औषधि रेगुलर ज़रूर यूज करें। जितना आप आयुर्वेद डॉक्टर से मिल लीजिए एक बार और उनसे ये परामर्श कर लीजिए कि मैं ये औषधियाँ ले सकता हूँ क्या और इससे मेरे को क्या फ़ायदा होगा। तो दोस्तों मैं आप बता देता हूँ आपको क्या नहीं खाना चाहिए पीलिया की बीमारी में। पीलिया की बीमारी में आपको नींबू, तली हुई चीज़ें, शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। तो इसमें आपको जितनी बाहर की चीज़ें हैं, बाहर की चीज़ें बिल्कुल मसाले वाली चीज़ें बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए। ये आपके लीवर को धीरे धीरे जहर के रूप में कार्य करती है, तो पीलिया की समस्या बढ़ सकती है दोस्तों। फास्ट फूड बिल्कुल नहीं खाना चाहिए, बाहर की चीज़ें बिल्कुल बंद कर देनी चाहिए। और इसमें अब आपको मैं बता देता हूँ पीलिया में कौन कौन सी सब्जियाँ यूज करनी चाहिए। जैसे इसमें आपको मूली, टमाटर का रस पीना भी फ़ायदेमंद होता है। आप छाछ ले सकते हो, नारियल का पानी सेवन बहुत अच्छा है। आप जितना हो सके नारियल के पानी का सेवन करें। गेहूँ, अंगूर, किशमिश, बादाम, इलायची, ये इनके प्रयोग करें तो आपको जल्दी ही फ़ायदा मिलेगा। अब दोस्तों मैं रोटी में बात करता हूँ किस तरह की चपाती खानी चाहिए आपको। जैसे रागी व ज्वार की चपाती बनाकर खाए, चाहे सुबह दो और शाम को दो, जितना आप खा सको। और जैसे कोई चिकन और मटन खाते हैं तो उनको साउथ साइड में चावल व लौकी का सब्जी का सेवन कर सकते हैं। ज़्यादा लीवर पर दबाव ना पड़ने दे, क्योंकि लीवर की वजह से ही आपको पीलिया की बीमारी हो सकती है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको पीलिया की बीमारी ठीक होने के लिए आप कम से कम तीन से पाँच दिन में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। आप कई वीडियो में बताया जाता है कि आप इसको यूज करें, आपको एक दिन में पीलिया की बीमारी ठीक हो जाएगी। ऐसा कुछ नहीं है, एक दिन में ठीक नहीं होने वाली। आप कितने दिन से इस पीलिया की बीमारी से लड़ रहे हो वो एक दिन में ठीक नहीं होगी, आपको सिर्फ रिजल्ट देगी। तो उन वीडियो से बचे देखने से और वो फालतू अफवाहों से बचे। आप मेरे वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें और अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छा टॉपिक लेकर। थैंक यू दोस्तों।